Hello friends, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। दोस्तों CET 10+2 CET GRADUATION class 18 आज हमारी होने वाली है। हिंदी, इंग्लिश, जीके, करंट अफेयर के टॉप 50 प्रश्न देखेंगे और आज की क्लास में भी क्वेश्चंस अच्छे खासे लेवल के रहने वाले हैं। एग्जाम में सीधे सीधे आपको ये प्रश्न देखने को मिल सकते हैं। आपकी GRADUATION की मैं बात करूं, अभी टोटल 20 क्लास ही हम लगाएंगे, इसके बाद में 2 क्लास और होंगी। उसके बाद में आपकी एक मैराथन क्लास होगी जिसमें टोटल 250 प्रश्न होंगे। हिंदी, इंग्लिश, जीके, करंट अफेयर, science, ये सारा सब कुछ उस क्लास में हम कवर करेंगे और वो 250 रामबाण प्रश्न होंगे जहां से एग्जाम में आपको सीधे सीधे प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। कई स्टूडेंट कमेंट करते हैं, सर आप खुद गवर्नमेंट जॉब में हो, इतना टाइम कैसे निकाल लेते हो, किस तरह से वीडियो बना लेते हो। दोस्तों जब आप लोगों के मैसेज आते हैं बार बार, सर हमें ये भी करा दो, ये भी कंप्लीट कराओ, ऐसे क्वेश्चंस कराओ, तब अपने आप ही कॉन्फिडेंस आ जाता है। और जैसे आप इतने ज़्यादा व्यूज आते हैं, इतने लोगों द्वारा पसंद किया जाता है, खुद में ही एनर्जी आ जाती है कि स्टूडेंट के लिए वीडियोज़ बनाने हैं, उनको सिलेक्शन दिलवाना है। तो आपको क्लास अच्छे से देखनी है, टॉप 50 प्रश्न एक्स्ट्रा लेवल के साथ सारा सब कुछ हम कवर करते हुए चलेंगे। साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं, CET 10+2 GRADUATION top 15 model paper DENIL CLASSES की ऐप पर मिल जाएंगे, जो आप 50% डिस्काउंट में आपको मिलते हैं, वहां से आप परचेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों क्लास हम शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं राजस्थान जीके के बारे में। कुछ प्रश्न आपको यहाँ पे अच्छे खासे लेवल्स के मिलेंगे, तो अच्छे से आपको प्रश्न करने हैं। रामगढ़ झील एक क्रेटर झील है जिसे जियो हेरिटेज में शामिल किया गया है। रामगढ़ झील किस जिले में है? क्रेटर झील की हम बात करें, जो झीलें ज्वालामुखी निर्मित होती हैं, वोल्केनो से जो बनी हुई होती हैं, उन्हें हम क्रेटर झील कहते हैं। ऐसे ही जो रामगढ़ झील है वो भी एक क्रेटर झील है। आपको बताना है कि ये राजस्थान के किस जिले में है। तो हम बात करेंगे राजस्थान के बारां जिले में है। रामगढ़ झील राजस्थान के बारां जिले में, ऑप्शन तीसरा हमारा सही होगा। और एक प्रश्न यहाँ से जो बार बार पूछा जाता है, सहरिया जनजाति का कुंभ सीताबाड़ी मेला बारां। सहरिया जनजाति का कुंभ कहा जाने वाला सीताबाड़ी मेला कहाँ लगता है? बारां में लगता है। तो ये भी प्रश्न आप ध्यान रखना, ये कई बार रिपीटेड है, कई बार पूछा गया है। अगला है कि सांभर झील से उत्पादित नमक को क्या कहा जाता है? सांभर झील से नमक उत्पादित होता है। हम बात करेंगे भारत की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील सांभर झील या चिल्का झील के बाद में सांभर झील ही है। तो यहाँ से जो नमक उत्पादित होता है उसको क्यार कहा जाता है। ऑप्शन ब, सांभर झील से उत्पादित नमक को हम क्यार कहते हैं। ऑप्शन ब हमारा सही उत्तर होगा। अगला आपको बताना है, असंगत को पहचानना है। कुछ खारे पानी की झीलें दे रखी हैं, जैसे सांभर है तो क्या वो जयपुर में है क्या? तो सांभर झील जयपुर में ही है। काछोर झील सीकर, तो काछोर झील भी सीकर में ही है। कावोद झील गंगानगर, कावोद झील तो राजस्थान के जैसलमेर जिले में है, ना कि गंगानगर में। तो कावोद जैसलमेर सही उत्तर होगा। बाकी फलोदी जोधपुर बिल्कुल सही है, फलोदी बिल्कुल सही है। पीवना है, पीवना क्या है आपको बताना है। पीवना तो एक सांप है, पीवना सांप है। पीवना क्या है? सांप है, मरुस्थलीय क्षेत्र में देखने को मिलता है। पीवना एक सांप है, आपको ध्यान देना है। ऑप्शन तीसरा सही होगा। झारोला भाकर स्थित है, झारोला भाकर कहाँ है? भाकर किसे बोलते हैं? हम बात करेंगे जो सिरोही वाला जो क्षेत्र है, यहाँ पे जो तेज ढाल वाली पहाड़ियाँ हैं, ते, तेज ढाल वाली पहाड़ियाँ, उनको भाकर कहा जाता है। लेकिन हम बात करें इसराना भाकर, झारोला भाकर, ये कहाँ है? ये जालोर में है, सिरोही में नहीं है। आपसे पूछा जाए झारोला भाकर कहाँ है, इसरोना इसराना भाकर कहाँ है, ये जालोर में, आपको ध्यान रखना है। तो हमारा उत्तर फर्स्ट जालोर हमारा सही उत्तर होगा। कौन सा दुर्ग गंभीरी व बेड़च नदियों के संगम पर बना हुआ है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग गंभीरी व बेड़च नदियों के संगम पर बना हुआ है, जिसे हम वेल मछली जैसा दिखता है। चित्तौड़गढ़ का दुर्ग बना हुआ है। जहां हम बात करेंगे मीरा का मंदिर भी है, मीरा के मंदिर के सामने उनके गुरु रैदास की छतरी भी बनी हुई है, ये आपको ध्यान रखना है। सतबीस देवरी आपको मिलेगा, कालका माता मंदिर देखने को यहाँ मिल जाएगा। तो ऑप्शन हमारा ब चित्तौड़गढ़ का दुर्ग सही उत्तर होगा। अगला कि राजस्थान में संभागीय व्यवस्था की शुरुआत राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री ने की। उस समय कुल कितने संभाग थे? देखो जो संभाग का वीडियो है शानदार ट्रिक के साथ मैंने अभी थोड़े दिन पहले ही आपको करवाया हुआ है, जिसमें आप राजस्थान के संभाग काफ़ी कम समय में अच्छे से समझ सकते हो, उनको समझ सकते हो। हम बात करेंगे हीरालाल शास्त्री की, उस समय पांच संभाग थे, बीच में संभागीय व्यवस्था बंद कर दी गई थी। बाद में हम आगे चलकर बात करेंगे हरिदेव जोशी ने इसको वापस से शुरू की थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। अनाकरली की बावड़ी राजस्थान के किस जिले में है? रानी जी की बावड़ी किस जिले में है? रानी जी की बावड़ी तो बूंदी में है। अनाकरली की बावड़ी भी बूंदी में है। चौरासी खंभों की छतरी भी बूंदी में है। तो ये कुछ प्रश्न है, फिक्स प्रश्न जो बार बार पूछे जाते हैं, आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन द बूंदी हमारा सही उत्तर होगा। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता कौन है? कंफ्यूजिंग क्वेश्चन, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता कौन है आपको बताना है। देखो कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति की बात करें, अत्रि भट्ट ने शुरू की थी, और अत्रि भट्ट की मृत्यु के बाद में उसको पूरा उसके पुत्र महेश भट्ट ने किया था। तो कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता अत्रि भट्ट व उसके पुत्र महेश भट्ट। तो इसमें हम बात करेंगे ऑप्शन फर्स्ट, ऑप्शन तीसरा सही होगा, अत्रि भट्ट व महेश भट्ट। एक ऑप्शन दे रखा फर्स्ट जेता व नापा पोमा पूंजा। चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ बना हुआ है। महाराणा कुंभा ने चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। इस विजय स्तंभ की बात करेंगे, जेता व नापा पोमा पूंजा का इसमें नाम आता है। आपसे पूछा जाएगा विजय स्तंभ के वास्तुकार कौन है? जेता व उसके पुत्र नापा पोमा व पूंजा हैं। ये जो विजय स्तंभ बना हुआ है इसको कर्नल जेम्स टोड ने कुतुब मीनार से भी श्रेष्ठ मीनार कहा है। राजस्थान पुलिस और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान का ये प्रतीक चिन्ह भी आपको ध्यान रखना है। एक बार क्या होता है, ये 122 फीट और 9 मंजिला है। जो विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ में बना हुआ है वो 122 फीट और 9 मंजिला है। एक बार क्या होता है कि बिजली गिर जाने से जो नौवीं मंजिल है क्षतिग्रस्त हो जाती है, तो आगे चलकर उसका पुनर्निर्माण मेवाड़ के महाराणा स्वरूप सिंह जी करवाते हैं। तो ये भी ध्यान देना, मेवाड़ के महाराणा स्वरूप सिंह जी ने इसका पुनर्निर्माण करवाया था। 122 फीट व 9 मंजिला है, ये भी ध्यान रखना। चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ जो कुंभा द्वारा बनाया गया है। राजस्थान का शंकरिया नृत्य किससे संबंधित है? शंकरिया नृत्य तो कालबेलियों से संबंधित है। राजस्थान का शंकरिया नृत्य कालबेलियों से संबंधित है। ऐसे ढोल नृत्य जो बार बार पूछा जाता है, कहाँ का है? जालोर का है। बिंदोरी नृत्य कहाँ का है? झालावाड़ का है। गिंदड़, चंग, ढप, कच्ची घोड़ी ये कहाँ के हैं? ये शेखावाटी क्षेत्र के हैं। कहाँ के हैं? शेखावाटी क्षेत्र के हैं। तो ये कई बार पूछे जाते हैं, बार बार रिपीट होते हैं। अच्छे खासे प्रश्न एग्जाम में बनते हैं, आपको ध्यान रखना है। वेली किशन रुक्मणी री को किसने पांचवा वेद व उन्नीसवां पुराण कहा है? वेली किशन रुक्मणी री जिसके रचयिता पृथ्वीराज राठौड़, बीकानेर के पृथ्वीराज राठौड़ हैं। इस वेली किशन रुक्मणी किसने पांचवा वेद व उन्नीसवां पुराण कहा है? दुरसा आड़ा ने कहा है। दुरसा आड़ा ने वेली किशन रुक्मणी री को पांचवा वेद व उन्नीसवां पुराण कहा है। तो ऑप्शन the Dursa आड़ा हमारा सही आंसर, सही उत्तर हो जाएगा। राजस्थान के इतिहास में रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध कौन हुई? रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध है और जो हमेशा रूठी ही रहती है, मालदेव की रानी रूठी रानी। और आगे चलकर जो मालदेव की पगड़ी के साथ माल मालदेव की पगड़ी के साथ सती हो जाती है। जो हम तारागढ़ दुर्ग बात करते हैं अजमेर में, वहीं रहती है, हमेशा ही रूठी रहती है। तो रूठी रानी, रानी उमादे की हम बात करेंगे। ऑप्शन फर्स्ट रूठी रानी के नाम से रानी उमादे फेमस है, प्रसिद्ध है।
पुष्कर पशु मेला कब आयोजित किया जाता है? पुष्कर पशु मेला कार्तिक के माह में आयोजित किया जाता है। कब? कार्तिक के माह में आयोजित किया जाता है। कपिल मुनि का मेला कब लगता है? कपिल मुनि का मेला कोलायत बीकानेर में लगता है। कपिल मुनि का मेला कैसे कपिल मुनि, कैसे कार्तिक पूर्णिमा, कैसे कोलायत बीकानेर, तो पूछे कपिल मुनि का मेला कार्तिक पूर्णिमा कोलायत बीकानेर में, आपको ध्यान रखना है। करणी माता का मेला कहाँ लगता है? देशनोक बीकानेर में लगता है, वर्ष में दो बार लगता है, चैत्र व आश्विन की नवरात्रा को लगता है। रिपीटेड प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं। निम्न से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? मारवाड़ उत्सव जोधपुर, मारवाड़ उत्सव जोधपुर सही है, बिल्कुल सही है, लेकिन मरु उत्सव पूछेगा जैसलमेर होगा, थार महोत्सव पूछेगा बाड़मेर होगा। तीन प्रश्न है, ध्यान रखना। मारवाड़ पूछा है जोधपुर, मरु पूछता जैसलमेर, थार पूछता, थार महोत्सव पूछता बाड़मेर उत्तर होता। ऐसे ही हाथी महोत्सव जयपुर बिल्कुल सही है। ब्रज महोत्सव भरतपुर, ब्रज महोत्सव कहाँ का प्रसिद्ध है? भरतपुर का प्रसिद्ध है। भोजन थाली मेला कहाँ का प्रसिद्ध है? भरतपुर का प्रसिद्ध है। लोहागढ़ का किला एकमात्र अजय दुर्ग जो जिसे कोई नहीं जीत पाया कहाँ पे है? भरतपुर में है। केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य कहाँ है? जो साइबेरियन सारस के लिए प्रसिद्ध है, जहाँ शीत ऋतु में साइबेरियन सारस आते हैं, कहाँ पे है? भरतपुर में है। फिक्स प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं। ऊंट महोत्सव बीकानेर सही है, तीसरा गलत हो जाएगा। ब्रज महोत्सव भरतपुर का प्रसिद्ध है। राजस्थान के मरुस्थल में पहले क्या था? आज आपको जहां मरुस्थल दिखाई दे रखा है, पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश जिसे हम बोलते हैं, किसी समय वहां पर टेथिस सागर था। जहां पे आज मरुस्थल दिख रहा है, किसी समय वहां पे टेथिस सागर था, मतलब समुद्र था। तो इस प्रश्न की हम बात करेंगे, ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा। राजस्थान के मरुस्थल में पहले हम बात करेंगे समुद्र था। मरुस्थल मैदान की बात आए आप बोलना टेथिस सागर का अवशेष है। पर्वत पठार की बात आए आप बोलना गोंडवाना लैंड का अवशेष है। जैसे पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश किसका अवशेष है? टेथिस सागर का अवशेष है। मरुस्थल और मैदान, जैसे पूर्वी मैदानी भाग किसका अवशेष है? टेथिस सागर का अवशेष है। फिर मैंने आपको बताया पर्वत और पठार, अरावली पर्वतीय प्रदेश किसका अवशेष है? गोंडवाना लैंड का अवशेष है। दक्षिण पूर्वी पठारी भाग किसका अवशेष है? गोंडवाना लैंड का अवशेष है। राजस्थान के जीके के 15 क्वेश्चन देखे और 15 से लगभग 30-40 क्वेश्चंस तो मैंने आपको बताए ही बताए हैं। ऐसे ही अब इंग्लिश के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखते हैं। सबसे पहले आपके 5 वन वर्ड देखेंगे।
One who can't be easily pleased, कोशिश करें वन वर्ड में ऑप्शन की ज़रूरत ना पड़े। जहां वन वर्ड में ऑप्शंस की ज़रूरत पड़ती है वहां ज़्यादातर गलतियां होती हैं, तो कोशिश करें वन वर्ड में आपको ऑप्शंस की ज़रूरत ना पड़े। वन वर्ड आप ऐसे ही आपको याद करने हैं। हालांकि इनके आंसर मैं आपको लिख दूंगा, कई स्टूडेंट कमेंट करते हैं सर जो सही आंसर है वो लिख दिया करो, तो आंसर इनके लिख दूंगा मैं। One who can't be easily pleased is called fastidious. One who can't be easily pleased fastidious से बोलते हैं, जिसे बोलते हैं ना, जैसे कई हमारे घर में भी होते हैं, नाराज हो जाते हैं, फिर आसानी से मानते नहीं हैं, काफ़ी मशक्क़त के बाद मानते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं? उन्हें हम फास्टिडियस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फास्टिडियस बोला जाता है। A person who breaks into a house to steal, घर में घुस जाता है चोरी करने के इरादे से, उसे हम बर्गलर बोलते हैं, बर्गलर बोला जाता है। A person who breaks into a house to steal is called burglar, उसे हम बर्गलर बोलते हैं। The state of being unmarried क्या बोलेंगे? ब्रह्मचार्य जीवन क्या कहलाता है? The state of being unmarried is called celibacy, उसे हम सेलिबेसी कहते हैं। ब्रह्मचार्य जीवन सेलिबेसी कहलाता है। A place where dogs are kept, a place ऐसा स्थान जहां पे डॉग्स को रखा जाता है, क्या बोलते हैं? केनल बोलते हैं, उसे हम केनल बोलेंगे। K N E double L, kennel कहलाता है। A place where dogs are kept is called kennel. A person who is new in a field, no सीखिया नया व्यक्ति नोविस कहलाता है। A person who is new in a field is called novice, उसे हम नोविस कहते हैं। नो सीखिया व्यक्ति नोविस कहलाता है। A person who is new in a field is called novice. अब कुछ एरर्स हम देखते हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में एरर्स से भी क्वेश्चंस बनते हैं। It dash to him that I shall do this, it appear तो हो नहीं सकता क्योंकि सिंगुलर यहाँ पे हम बात करेंगे तो अपीयर तो हो नहीं सकता। Is appearing गलत हो जाता है, अपीयरिंग गलत हो जाता है, हम I N G form use नहीं करेंगे तो it appears हो जाएगा। It appears, ऐसा अपीयर होता है, ऐसा आभास होता है, प्रकट होता है, तो it appears to him that I shall do this, it appears हो जाएगा। Much water has flown under the bridge since then, तो ये फ्लोन सही लिखा हुआ है या इसमें कुछ हम मिस्टेक करेंगे? तो फ्लोड होगा, is flowed होगा, वुड हैव फ्लो होगा, क्या होगा?
जब हम फ्लाई की बात करते हैं, फ्लाई की हम बात करते हैं तब हम फ्लोन का यूज करते हैं। पानी के बहने की बात करते हैं तो हम फ्लो का यूज करते हैं। उसकी फॉर्म क्या होती है? फ्लो, फ्लोड, फ्लोड होती हैं। फ्लो, फ्लोड, फ्लोड, पानी का बहना। तो हम बात करेंगे मच वाटर हैज फ्लोड, क्योंकि हैज के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। Much water has flowed, option first सही है। Much water has flowed under the bridge since then, तो ऑप्शन फर्स्ट हमारा सही इसमें आंसर हो जाएगा। ऐसे ही अगला है on the blink phrase meaning. Phrase दे रखी है ऑन द ब्लिंक, इसका क्या मतलब होगा? जैसे घर में ट्यूबलाइट है, वो चलती चलती अचानक ब्लिंक मार गई, बंद हो गई, ऑन द ब्लिंक हो गई, आउट ऑफ ऑर्डर हो गई, मतलब खराब हो जाना। ऑन द ब्लिंक का मतलब होता है आउट ऑफ ऑर्डर, खराब हो जाना। हमारा टीवी है, झपकी मार रहा है, ऑन द ब्लिंक कर रहा है, झपकी मार रहा है, मारते मारते बंद हो गया, ऑन द ब्लिंक हो गया, आउट ऑफ ऑर्डर हो गया। कोई भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है वो आउट ऑफ ऑर्डर हो गई, खराब होने को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? आउट ऑफ ऑर्डर हो जाना। तो on the blink, out of order, खराब हो जाना। ब्लैक एंड वाइट, जैसे हम कभी-कभी क्या करते हैं, जैसे कई लोगों से बातें करते हैं कि देख मैं तेरे को पचास हज़ार रुपये दे दूंगा, ठीक है, तू टाइम से लौटा देना, लेकिन मैं जो तेरे को मनी दूंगा वो राइटिंग में लूँगा, ब्लैक एंड वाइट में लूँगा। तो ब्लैक एंड वाइट का मतलब होता है इन राइटिंग, कुछ राइटिंग में देना, लिखित में देना जिसे हम बोलते हैं। तो black and white in writing सही हो जाएगा। Black and white option second in writing. Cope with, cope with का मतलब होता है deal with, cope with, deal with. जैसे अभी मान लो हमने कोई ऑस्ट्रेलिया के साथ कोप विद किया, मतलब ऑस्ट्रेलिया के साथ कोई हमने डील की है, तो कोप विद का मतलब डील विद हो जाएगा। जुडास किस, जुडास किस, आजकल के हम बात करेंगे जो फॉल्स लव होता है, आजकल 70-80% फॉल्स लव ही देखने को मिलता है, तो उससे हम क्या बोलते हैं? जुडास किस बोलते हैं। जुडास किस का मतलब फॉल्स लव, झूठा प्यार जिसे हम बोलते हैं, उसे इंग्लिश में जुडास किस कहा जाता है, false love. Null and void, ये जो आप ऑर्डर दिखा रहे हो ना अभी, ये तो नल एंड वॉइड हो गया है, अब इसकी कोई वैल्यू नहीं रही है, मतलब इनवैलिड हो गया है। नल एंड वॉइड का मतलब इनवैलिड हो जाना, तो null and void invalid, option B हमारा सही होगा, नल एंड वॉइड इनवैलिड हम इसको बोलेंगे। देखो फ्रेजेस याद करने में समय नहीं लगता, थोड़ा सा समय आपको देना पड़ेगा, याद जल्दी जल्दी हो जाएंगी, सौ डेढ़ सौ लेकर बैठो दो तीन दिन में हो जाएंगी, लेकिन थोड़ा उनके लिए समय निकालो आप, माइंड में उनको अच्छे से पढ़ो, अच्छे से समझ समझ के जल्दी याद हो जाएंगी। और ईडियम फ्रेजेज एग्जाम में भी आजकल काफ़ी आती हैं।
कुछ सिनोनेम्स एंटोनेम्स है जो आपको बताने हैं। जोवियल का सिनोनेम बताना है। जोवियल हम बोलते हैं जो काफ़ी खुश रहता है, जो काफ़ी प्रसन्न रहता है, तो जोवियल को हम बोलते हैं वेरी हैप्पी, जो काफ़ी खुश रहता है जोवियल कहलाता है। तो जोवियल मतलब वेरी हैप्पी हो जाएगा। Option B jovial very happy, option B सही हो जाएगा। अगला है डिसडेन एंटोनिम्स आपको बताना है। डिसडेन करना, किसी का तिरस्कार करना। डिसडेन करने का मतलब हो जाएगा तिरस्कार करना, अपमान करना। तो हेट, डिसलाइक, एंटीपैथी, ये इसके सारे सिनोनेम हो जाएंगे। आपसे एंटोनेम पूछा है तो प्रेज एंटोनेम हो जाएगा। ऑप्शन डी प्रेज एंटोनेम हो जाएगा। अगर सिनोनेम की बात करते, हेट, डिसलाइक, एंटीपैथी इसके सिनोनेम है। एंटोनेम पूछा है तो प्रेज एंटोनेम हो जाएगा। फिल्म जी सिनोनेम बताना है। फिल्म जी का मतलब होता है जो आसानी से टूट जाए, जो काफ़ी ब्रिटल होता है, स्ट्रोंग नहीं होता है, उसे हम फिल्म जी बोलते हैं। वीक बोल सकते हैं, ब्रिटल बोल सकते हैं, नॉट स्ट्रोंग बोल सकते हैं, ऑल are above हो जाएगा। तो फिल्म जी मतलब होता है जो ब्रिटल होता है, आसानी से जो टूट जाता है, उसे हम ब्रिटल बोलते हैं। अब हमने देखो जीके की बात कर ली, इंग्लिश की बात करी, अब कुछ हिंदी के अच्छे अच्छे क्वेश्चंस देखेंगे। सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पर्यायवाची शब्द देखेंगे। निम्न में से शुनक किसका पर्यायवाची शब्द है? शुनक किसको बोलते हैं? तो शुनक हम बात करेंगे कुत्ते को बोला जाता है, और इसमें ऑप्शन में से कोई नहीं है, इनमें से कोई नहीं आंसर होगा। शुनक, स्वान, कुकुर, कुकर, सार में कुत्ता को बोला जाता है। किसको बोला जाता है? कुत्ता को बोला जाता है। तो ऑप्शन दस सही होगा। शुनक बोल सकते हैं, स्वान बोल सकते हैं, कुकुर बोल सकते हैं, सारमेय बोल सकते हैं। तीन ऑप्शन दे रखे हैं, कबूतर, बंदर, कोयल। कबूतर के, बंदर के, कोयल के, कई बार मैंने आपको बताए हैं। सभी कमेंट बॉक्स में इनका आंसर देंगे। कबूतर के पर्यायवाची लिखो, कम से कम पांच लिखने हैं। कबूतर के, बंदर के, कोयल के, पांच पांच पर्यायवाची शब्द लिखने हैं। निम्न में से इतियल पर्यायवाची शब्द है। इतियल किसका पर्यायवाची शब्द है? अंत, इति, समापन। इति सिद्धम मतलब अंत होना, समापन होना। उपरोक्त सभी हमारा उत्तर होगा। इतियल होना, अंत हो जाना, इति हो जाना, समापन हो जाना। तो उपरोक्त सभी इसका सही आंसर ऑप्शन फोर्थ सही उत्तर हो जाएगा। अगला है कि जाफरान किसका पर्यायवाची शब्द है? जाफरान किसको बोलते हैं?
जाफरान हम केसर को बोलते हैं और केसर को सौरभ भी बोला जाता है, सौरभ भी बोलते हैं, अग्निशेखर भी बोलते हैं। तो इसका भी आंसर उपरोक्त सभी होगा। जाफरान, सौरभ, केसर, अग्निशेखर, उपरोक्त सभी हमारा आंसर हो जाएगा। अगला पूछा है कि वदन पर्यायवाची शब्द है। वदन किसको बोलते हैं? वदन तो मुख को बोलते हैं, मुख को वदन बोला जाता है। तो ऑप्शन तीसरा वदन पर्यायवाची शब्द मुख का होगा, वदन मुख का पर्यायवाची शब्द होगा। अगला है कि चित्रक पर्यायवाची शब्द है। चित्रक किसको बोलते हैं? चित्रक बोलते हैं, बाघ बोलते हैं, शार्दुल बोलते हैं, चित्रक बोलते हैं, बाघ बोलते हैं, शार्दुल बोलते हैं, व्याघ्र बोला जाता है। ऑप्शन डी हमारा सही होगा, इनमें से कोई नहीं हमारा आंसर हो जाएगा। अब कुछ संधि से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं जो आपको सही उत्तर देने हैं। अक्षोहिणी में कौन सी संधि है? अक्षोहिणी, अक्ष प्लस उहिणी बराबर अक्षोहिणी। ए के बाद में ई ई आई तो ए, उ उ आई तो ओ हो जाता है। तो हम बात करेंगे गुण संधि का ये उदाहरण हो जाएगा। लेकिन हम बात करें उ उ आई तो ओ हो जाता है, सिंगल मात्रा आती है, इसमें तो डबल मात्रा दे रखी है, अक्षोहिणी में तो डबल मात्रा दे रखी है। तो हम बात करेंगे ये अपवाद है। वैसे अगर देखा जाए ऑप्शन में वृद्धि संधि होती तो इस एग्जाम्पल को हम वृद्धि संधि में लेते। क्यों लेते? क्योंकि जहां दो मात्रा होती है वो वृद्धि संधि होती है, इसलिए यहाँ पे वैसे इस तरह के आएंगे तो या तो गुण संधि दिया हुआ होगा ऑप्शन में या वृद्धि दिया हुआ होगा, ये संभावना बनेगी। आपको अगर वृद्धि दिखे तो वृद्धि संधि ही आंसर देना है, अगर वृद्धि संधि आंसर नहीं है तो गुण संधि आपको आंसर देना है। क्योंकि हम बात करेंगे अया के बाद में उ उ आई तो ओ हो जाता है, गुण संधि में होता है, लेकिन ये शब्द बन रहा है अक्षोहिणी, इसलिए वृद्धि संधि होती है। तो ऑप्शन है हम बात करेंगे पहला गुण संधि सही उत्तर हो जाएगा। अगला है गुरु प्लस उपदेश से शब्द बना है। गुरु प्लस उपदेश से शब्द बना है, कैसे शब्द बनेगा? गुरु प्लस उपदेश से आपको बताना है। गुरु प्लस उपदेश से कैसे बनेगा, सही बताना है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, कौन सा सही होगा आपको बताना है। तो गुरु प्लस उपदेश से गुरुपदेश बनेगा। गुरु में ऊ की मात्रा बड़ी आएगी और ये बड़ी मात्रा ऑप्शन सेकंड में दे रखी है, फर्स्ट में छोटी मात्रा है, सेकंड में बड़ी मात्रा है। तो गुरु प्लस उपदेश गुरुपदेश, ऑप्शन सेकंड इसका सही उत्तर होगा। महेश्वरी में संधि है, आपको बताना है कि महेश्वरी में कौन सी संधि है।
महा प्लस ऐश्वर्य, ए के बाद में ए आई आई तो ऐ हो जाता है, महेश्वरी शब्द बनता है। वृद्धि स्वर संधि है। ऑप्शन में केवल संधि पूछा है तो स्वर आपको आंसर दे देना है। ऑप्शन फर्स्ट महेश्वरी में तो स्वर संधि है, महेश्वरी में स्वर संधि हो जाएगी, ऑप्शन फर्स्ट हमारा आंसर होगा। ऐसा ही अगला है कि गुड़ाकेश का संधि विच्छेद क्या है? गुड़ाकेश का सही संधि विच्छेद क्या है? आपको कमेंट बॉक्स में उत्तर दे, अभी आपको बताना है कि गुड़ाकेश में कौन सी संधि है। गुड़ाकेश की हम बात करेंगे, गुड़ाका प्लस ईश से गुड़ाकेश शब्द बना है। गुड़ाका प्लस ईश, आया के बाद में ई आए तो ए हो जाता है, तो गुड़ाका प्लस ईश गुड़ाकेश गुण संधि का उदाहरण है। ऑप्शन सेकंड गुड़ाका प्लस ईश गुड़ाकेश। लंबोदर में कौन सा समास है? लंबोदर, लंबा है उदर जिसका लंबोदर, बहुव्रीहि समास, क्योंकि तीसरा ही अर्थ निकल रहा है, गणेश जी हम बोलेंगे तीसरा अर्थ निकल रहा है, लेकिन ऑप्शन में तो बहुव्रीहि समास दे ही नहीं रखा। अब क्या करें? लंबा है उदर जिसका कर्मधारय समास हो जाएगा। लंबा है उदर जिसका कर्मधारय समास, ध्यान देना, इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जाम में आ जाते हैं। वैसे लंबोदर में संधि भी है, लंबा प्लस उदर बराबर लंबोदर, संधि विच्छेद भी हो रहा है, गुण संधि भी है इसमें। अब कुछ करंट अफेयर के क्वेश्चंस जो एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं, करंट अफेयर के क्वेश्चंस की बात करेंगे। हाल ही में ऊंट की खाल पर स्वर्ण नक्काशी के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार किसे मिला, आपको बताना है। ऊंट की खाल पर स्वर्ण नक्काशी के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार मिला है, किसे मिला है आपको बताना है। तो हम बात करेंगे शौकत उस्ता को मिला है। ऊंट की खाल पर स्वर्ण नक्काशी के लिए शौकत उस्ता को राष्ट्रपति पुरस्कार मिला है। ऑप्शन तीसरा हमारा सही आंसर हो जाएगा। जनवरी में अंतर्राष्ट्रीय ऊंट उत्सव आयोजित होगा। जनवरी के माह में अंतर्राष्ट्रीय ऊंट उत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? बीकानेर में आयोजित किया जाएगा। तो ऑप्शन द सही होगा, ऊंट महोत्सव बीकानेर, ऑप्शन फोर्थ। और कौन सा अंतर्राष्ट्रीय ऊंट उत्सव यहां पर होता है। 5 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस है, जल्दबाजी में गलत आंसर दे सकते हो। 5 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाते हैं? पृथ्वी दिवस मनाते हैं, मृदा दिवस मनाते हैं।
पृथ्वी दिवस नहीं बनाते हैं, मृदा दिवस बनाते हैं। 5 दिसंबर को मृदा दिवस मनाया जाता है। जब 5 दिसंबर को मृदा दिवस मनाया जाता है तो पृथ्वी दिवस कब मनाते हैं? सभी को कमेंट बॉक्स में उत्तर देना है कि हम पृथ्वी दिवस कब मनाते हैं, आपको बताना है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में पुलिस कर्मियों को साप्ताहिक अवकाश मिलने की शुरुआत राजस्थान के किस जिले में हुई है? मतलब पुलिस कर्मियों को अब साप्ताहिक अवकाश भी दिया जा रहा है। राजस्थान के किस जिले से शुरुआत हो चुकी है? राजस्थान के अजमेर जिले से शुरुआत हो चुकी है, पुलिसकर्मियों के साप्ताहिक अवकाश की शुरुआत हो चुकी है। तो पूछा जाए पुलिसकर्मियों को साप्ताहिक अवकाश की शुरुआत राजस्थान के किस जिले से हुई? अजमेर जिले से। राजस्थान की हृदय नगरी अजमेर से शुरुआत हुई। हाल ही में प्रदेश का पहला सैंड आर्ट पार्क राजस्थान के किस जिले में खोला जाएगा? राजस्थान का प्रदेश का पहला सैंड आर्ट पार्क तो हम बात करेंगे अजमेर जिले में कहला खोला जाएगा। भारत का मक्का अजमेर जिले में खोला जाएगा, जहां पर आना सागर झील भी है। अजमेर जिला आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन फर्स्ट हमारा सही होगा, अजमेर जिला। अगला प्रश्न है कि भारतीय नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है। 4 दिसंबर भारतीय नौसेना दिवस, 1 दिसंबर को एड्स दिवस, 2 दिसंबर को कंप्यूटर दिवस, 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस, 5 दिसंबर को मृदा दिवस। सारे दिवस आपको ध्यान रखने हैं। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस अब कब मनाते हैं? 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। कब मनाते हैं? 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाते हैं। अगला है, राजस्थान में किसे हाल ही में para sports person of the year का अवार्ड मिला है? Para sports person of the year का अवार्ड तो अवनी लेखरा को मिला है। जयपुर की अवनी लेखरा को दिया गया है। हम बात करेंगे ऑप्शन इनमें से कोई नहीं होगा, अवनी लेखरा को मिला है। हाल ही में राजस्थान से किसे अणुव्रत गौरव सम्मान 2022 मिला? अणुव्रत गौरव सम्मान 2022 बसंतीलाल बाबेल को मिला है। बसंतीलाल बाबेल, ऑप्शन फर्स्ट हमारा सही उत्तर होगा। और आज का अंतिम प्रश्न है, हाल ही में 1 दिसंबर 2022 से भारत ने कितने वर्ष के लिए जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण की है?
भारत ने एक वर्ष के लिए ग्रहण की है। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत ने एक वर्ष के लिए ग्रहण की है। 50 प्रश्न भी देखिए, एक्स्ट्रा फैक्ट भी देखिए, इसकी PDF भी मिलेगी। कहाँ मिलेगी? DENIL CLASSES के टेलीग्राम चैनल पर आपको इसकी PDF मिलेगी। और दोस्तों मैं आपको बताऊं, जितने एफर्ट मैं आपके लिए कर रहा हूं, ये जो क्वेश्चंस हैं आप अच्छे से इनको करके जाओगे, एग्जाम में भी आपको बढ़िया मजा आ जाएगा। आपको इस तरह के क्वेश्चंस सीधे सीधे एग्जाम में देखने को मिलेंगे। DENIL CLASSES के लगभग दो साल कंप्लीट हो गए हैं, मुझे यहाँ पे पढ़ाते हुए दो साल हो गए हैं। और इन दो सालों में आपके जो जो क्वेश्चंस बने हैं, एग्ज़ाम लेवल में जो जो बने हैं, उसी लेवल के हिसाब से मैंने एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चंस करवाए हैं। इसीलिए आज बिना किसी प्रमोशन के, बिना किसी एडवर्टाइजमेंट के DENIL CLASSES पे इतने ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं, इतने ज़्यादा व्यूज़ आते हैं, क्योंकि यहाँ चीज़ें सारी ऑथेंटिक मिलती हैं। एग्ज़ाम लेवल के अकॉर्डिंग सारा सब कुछ यहाँ करवाया जाता है और काफ़ी कम समय में काफ़ी सारा नॉलेज दे दिया जाता है। इसलिए बोलता हूँ कि चैनल सब्सक्राइब भी करें और शेयर भी करें, सबको DENIL CLASSES के बारे में बताएं कि the best study, exam level के अकॉर्डिंग स्टडी, जहां सीधी बात नो बकवास चलती है, कहां से देख सकते हो? DENIL CLASSES से आप देख सकते हो। तो आपको वीडियो शेयर कर देना है, लाइक करना है। DENIL CLASSES यूट्यूब चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि कोई भी न्यू अपडेट आए वो आपको तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।